तो हम बात कर रहे थे शनि और शुक्र की युति जब आपके D9 chart के विभिन्न भावों में होगी तो इसका किस प्रकार से आपको रिजल्ट देखना है। यहाँ पे देखिए हम बात कर रहे हैं दूसरे भाव की। अगर आपका Navamsha Chart या D9 Chart में Second House में शनि और शुक्र स्थित हैं तो इसका कैसा प्रभाव आपके लिए रहने वाला है। देखिए इन दोनों का युति Second House में होने की वजह से अब ये ज़रूरी नहीं है कि वहाँ पे शुक्र की ही राशि होगी, क्योंकि जब हम नॉर्मली लगन चार्ट में देखते हैं तो हम, हम काल पुरुष के हिसाब से भी विचार कर सकते हैं वहाँ पे, और वहाँ पे सभी लग्नों में अलग-अलग राशि होती है। इसी प्रकार से D9 Chart में निश्चित रूप से यहाँ पर हो सकता है कोई भी राशि हो, उसके हिसाब से भी आपको देखना है। लेकिन देखिए यहाँ पे शुक्र और शनि साथ हैं तो ये युति दिखाती है कि आप वास्तव में भौतिकता को लेकर कैसा नजरिया रखते हैं। आप अपना जो भी कार्य करेंगे, जो भी आपका कार्य क्षेत्र होगा, वहाँ आप उस कार्य क्षेत्र के बाद जब आप कुछ अचीव कर लेते हैं वास्तव में लाइफ में, उसको एंजॉय कैसे करते हैं, आप अपने भौतिक लक्ष्यों को कितना जल्दी पा लेंगे, किस प्रकार से पाएंगे आप उन भौतिक लक्ष्यों को। इसके अलावा जो आपका एक्सपेंडिचर है, यानी जो आपके खर्चे हैं और आपका जो एसेट है उसके प्रति आपकी सोच कैसी है, आप कितने अनुशासित हैं, आप क्या वास्तव में लोन लेना चाहते हैं, नहीं लेना चाहते, या आपका उधार लेने को लेकर कैसा रवैया है। साथ साथ में शनि और शुक्र का यहाँ आना कुछ हद तक बहुत ज़्यादा अनुशासन को लेकर आएगा आप में, जहाँ पर आप अपनी एसेट बिल्ड करने के लिए ज़्यादा देखेंगे, जबकि आप खर्चों पर उतना फोकस नहीं करेंगे। लेकिन आप हमेशा अपने खर्चों को बहुत ही ज़्यादा सीमित रखना पसंद करेंगे। तो ऐसा व्यक्ति फाइनेंशियली अपने जीवन में काफ़ी ज़्यादा अनुशासन में देखा जा सकता है, काफ़ी ज़्यादा रेस्ट्रिक्शन में देखा जा सकता है। वो वास्तव में कभी-कभी अपनी फैमिली के साथ अपनी जो खुशियां हैं या जो उसके भौतिक टारगेट्स हैं उनको वो अचीव नहीं कर पाता और उनको वो इंजॉय भी नहीं कर पाता, ऐसा हो सकता है। तो यहाँ किसी भी जातक को हो सकता है मैरिज के बाद जीवन साथी का एक अच्छा सपोर्ट मिल रहा हो भौतिक लक्ष्यों को प्राप्त करने में, लेकिन उसके बावजूद भी बहुत सारी अड़चने, बहुत सारी बाधाएं व्यक्ति के जीवन में आ रही हैं। और जो जातक इस युति के Second House में होते हुए सडनली कोई टारगेट को पाने के लिए जाएगा, वहां पर वो बिल्कुल भी सफल नहीं होगा। यहाँ शनि है तो आपको ज़्यादातर अनुशासन लाना है अपने अंदर, अपने अंदर एक ऐसी रेस्ट्रिक्शन वाली सोच लानी है, एक ऐसी प्रतिबद्धता आपके अंदर खुद को डेवलप करनी पड़ेगी जहां पर आप रेगुलर तरीके से अपने एसेट को बिल्ड करेंगे। तो शनि और शुक्र का युति फैमिली को लेकर भी सर्टेन बाउंडेशन या रेस्ट्रिक्शन को दिखाता है। साथ साथ में कोई व्यक्ति अपनी फैमिली के साथ कैसी बॉन्डिंग में है, क्या वहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा अनुशासन है, क्या वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा कर्तव्य की भावना है, अनुशासन की भावना, जिम्मेदारी की भावना है, ये सब। तो ऐसा जातक हो सकता है सेकेंड हाफ ऑफ लाइफ में बहुत ज़्यादा अलर्ट हो सकता है अपने फाइनेंस को लेके, वो अपने टारगेट्स को लेके काफ़ी अलर्ट हो सकता है, वो काफ़ी कैलकुलेटेड रहेगा और कुछ हद तक वो रिस्क भी लेगा लाइफ में, बट वो बहुत ही सोच समझकर नपी तुली एकदम रिस्क लेगा। तो यहाँ पे कुछ हद तक आपको सेटिस्फेक्शन की कमी रह सकती है। हाँ, आपको धन के मामले में स्थिति है वो स्थिरता बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगी उसमें, लेकिन बहुत ज़्यादा ऐसी कुछ कमियाँ देखने को मिल सकती हैं, या लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप जाएंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। शॉर्ट टर्म में अगर आप देखेंगे तो आप बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड नज़र आ सकते हो। शनि और शुक्र जब भी साथ स्थित होते हैं Second House में, D9 में, तो ये ज़्यादा से ज़्यादा अनुशासन को लेकर आता है आप में, और आप कितना ज़्यादा अनुशासन रख सकते हैं, कितना ज़्यादा अनुशासित आप हो सकते हैं अपने आप को लेकर, अपनी फैमिली को लेकर, और अपनी फैमिली के वास्तव में जो फाइनेंस को लेकर जो उत्तरदायित्व आपके बनते हैं, आप उनको कितना जल्दी अचीव करेंगे, ये युति दिखाती है। तो ऐसे में कोई जातक ऐसा हो सकता है जो बहुत ज़्यादा ही रेस्ट्रिक्शन में रहते हुए, बहुत ज़्यादा अनुशासन का पालन करते हुए अपने जीवन में अपने कर्तव्यों को पूरा कर रहा है। तो निश्चित रूप से ये युति आपको धीरे-धीरे धनवान बनाती है, धीरे रिच बनाती है, और आप अनुशासन को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देंगे अपनी लाइफ में। इसके अलावा सबसे ज़रूरी है आप कितना पंक्चुअल हैं काम करने को लेके। आप फैमिली के साथ एक हमेशा सीरियस रिलेशनशिप को ही देखेंगे। यहाँ पे कुछ हद तक फैमिली के साथ मतभेद भी सामने आ सकते हैं। आप हमेशा एसेट बिल्ड करने को लेकर बहुत ज़्यादा सीरियस रहेंगे लाइफ में। तो यहाँ कुछ हद तक देखिए संभावना इस बात की है, अगर आप लॉन्ग टर्म का इन्वेस्टमेंट करेंगे, लॉन्ग टर्म के लिए जाएंगे हमेशा, तो ज़्यादा सफलता मिलने के चांसेस रहेंगे। इसके अलावा शुक्र क्योंकि स्त्रियों के लिए यहाँ पर देखा जाए तो स्त्रियों को उतना परेशानी नहीं होगी अगर किसी स्त्री के चार्ट में ये युति है तो, क्योंकि नॉर्मली पुरुषों के चार्ट में शुक्र है वो उनकी वाइफ को दिखाते हैं। ऐसे में जीवन साथी आपका ऐसा हो सकता है जो वास्तव में आपकी मदद करेगा आपका फैमिली का ओवरऑल स्टेटस चेंज करने में, आपकी लाइफ स्टाइल चेंज करने में। लेकिन देखिए व्यक्ति कितना भी धनवान हो जाए, कितना भी पैसा वाला हो जाए, बट वो लग्जरी को जब एंजॉय करेगा एक रेस्ट्रिक्शन में ही करेगा, एक लिमिट में ही करेगा हमेशा, और वो दूसरों के लिए, अपने फैमिली के दूसरे मेंबर्स के लिए भी उतना ही ज़्यादा अलर्ट रहेगा। तो वो सबके साथ बांट कर खाने वाली बात हो जाती है, या सबके साथ एकदम से सामूहिक रूप से एंजॉय करने वाली बात हो जाती है। लेकिन जातक जब जिम्मेदारी लेने की बात आती है तो सिंगल हैंडेडली वो सारी चीज़ों को हैंडल करता है। तो ऐसे में इस बात की प्रबल संभावना है कि आपके अगर ये युति बन रही है तो निश्चित रूप से फैमिली के जो उत्तरदायित्व हैं धन संबंधी, प्रॉपर्टी संबंधी, उनको आप काफ़ी सीरियसली लेने वाले हैं और उनको एक अच्छे अनुशासित तरीके से आप अचीव करने वाले हैं। लेकिन आपको इसके लिए हमेशा अनुशासन रखना पड़ेगा, हमेशा एक लॉन्ग टर्म की सोच रखनी पड़ेगी, तभी आप इन सब टारगेट्स को, इन सभी स्थितियों को अच्छे से अचीव कर पाएंगे।